Phylum Mollusca को डिफरेंट क्लासेस के अंदर डिवाइड किया जाता है। तो हमारे पास जो सबसे पहली क्लास आ जाती है वो है क्लास गैस्ट्रोपोडा। क्लास गैस्ट्रोपोडा के ऑर्गेनिजम्स की अगर कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो ये ऑर्गेनिजम्स एसिमेट्रिकल होते हैं, यानी कि इनके पास किसी किस्म की कोई सिमेट्री नहीं पाई जाती है, जबकि बॉडी जो होती है इसको कवर किया जाता है एक ऐसे शेल के साथ जो कि कॉइल वन पीस शेल होता है। तो यहाँ पे अगर आप इसकी एग्जांपल देखें तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इनके पास एक ऐसा शेल मौजूद है जो कि सिंगल पीस शेल है, एक पीस पे कंसिस्ट करता है और ये कॉइल्ड होता है। अगर आप यहाँ से इसको देखें तो इसके अंदर क्लियरली आप कॉइलिंग्स को देख सकते हैं। तो इन ऑर्गेनिजम्स के पास जो शेल मौजूद होता है वो एक तो सिंगल पीस होता है और दूसरा कॉइल्स की फॉर्म में पाया जाता है। जैसा कि अगर हम यहाँ पे अलग से भी बनाने की कोशिश करें तो यहाँ पे हमारे पास एक शेल मौजूद है जो कि सिंगल पीस है और कॉइल्ड फॉर्म में है। इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर एक और क्वालिटी भी पाई जाती है कि ये अपनी पूरी बॉडी को अपने शेल के अंदर ले जाते हैं। जब भी इनको किसी किस्म का कोई ख़तरा महसूस होगा तो ये अपनी पूरी बॉडी को रोल करते हुए इस शेल के अंदर ले जाते हैं ताकि शेल की मदद से बॉडी की प्रोटेक्शन करवाई जा सके। इस क्लास के अंदर दोनों तरह के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, एक्वेटिक भी मौजूद होते हैं और टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स भी पाए जाते हैं। एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स के पास गैसियस एक्सचेंज के लिए गिल्स मौजूद होते हैं, जबकि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो लैंड में रहते हैं यानी कि टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, इनकी मेंटल कैविटी को कन्वर्ट कर दिया जाता है किस चीज़ के अंदर, लंग्स के अंदर। तो एक ये बेसिक सी चीज़ है कि तमाम जो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके पास गैसियस एक्सचेंज के लिए गिल्स होते हैं और लैंड ऑर्गेनिजम्स के पास गैसियस एक्सचेंज के लिए लंग्स पाए जाते हैं। इनकी अगर कॉमन एग्जांपल्स की बात की जाए तो सबसे पहले हमारे पास हेलिक्स एस्पर्सा आ जाता है, जो कि हमारे पास किसका नाम है, कॉमन गार्डन स्नेल का नाम है। सेकेंड एग्जांपल हमारे पास लाइमेक्स यहाँ पे स्लज की आ जाती है। ये दोनों ऑर्गेनिजम्स कौन सी क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, क्लास गैस्ट्रोपोडा से ताल्लुक़ रखते हैं। Phylum Mollusca में हमारे पास जो सेकंड क्लास आ जाती है इसको क्लास बाइवेल्विया या फिर पेलिसाइपोडा का नाम दिया जाता है।
इस क्लास के अंदर जो ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं उनके अंदर बाइलेटरल सिमेट्री मौजूद होती है और ये तमाम ऑर्गेनिज्म एक्वेटिक होते हैं, यानी कि पानी के अंदर पाए जाते हैं। इनकी बॉडी जो होती है वो लेटरली कंप्रेस्ड होती है। लेटरली कंप्रेस्ड होने का क्या मतलब है? साइडों से इन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी को कंप्रेस किया होता है और इनको क्लोज किया जाता है ऐसे शेल के अंदर जो कि टू पीस शेल होता है, और इस टू पीस शेल होने की वजह से ही इनको बाइवेल्विया का नाम दिया जाता है या इनको बाइवेल्व्स कहा जाता है। रेस्पिरेशन के लिए इनके पास प्लेट लाइक गिल्स मौजूद होते हैं और यहाँ पे इस डायग्राम में हम क्लियरली देख सकते हैं इन क्वालिटीज़ को, जैसा कि हमने ऊपर डिस्कस की हैं कि इनका जो शेल है वो बाइवेल्व होता है, टू पीस शेल होता है, एक हमारे पास अपर पीस है और दूसरा लोअर पीस है। और इनके अंदर जो ऑर्गेनिज्म मौजूद होता है इसको लिटरली कंप्रेस किया जाता है और ये बाइलेटरल सिमेट्री रखते हैं और एक्वेटिक एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं। इनके अगर कॉमन एग्जांपल्स की बात की जाए तो सबसे पहले इनके पास माइटाइलस आ जाता है, जिसको मेरीन मसल का नाम भी दिया जाता है। सेकंड एनाडोंटा यानी कि फ्रेश वाटर मसल आ जाता है और थर्ड पे हमारे पास ऑस्ट्रिया ओएस्टर आ जाता है। ये तमाम ऑर्गेनिजम्स जो हैं ये क्लास बाइवेल्विया को रिप्रेजेंट करते हैं। Phylum Mollusca की जो हमारे पास लास्ट क्लास आ जाती है इसको क्लास सेफेलोपोडा कहा जाता है और इनके अगर हम करेक्टर्स को देखें तो इनके अंदर बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, यानी कि अगर हम ऑर्गेनिज्म को एक स्पेसिफिक एंगल से दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें तो हमारे पास जो दोनों हिस्से हासिल होते हैं वो ऑलमोस्ट एक दूसरे का मिरर इमेज होते हैं। इनकी बॉडी डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि डोर्सल यानी कि ऊपर वाली साइड से और वेंट्रल नीचे वाली साइड से, ऊपर और नीचे दोनों साइडों से इनकी बॉडी क्या होती है? फ्लैट होती है। ये तमाम ऑर्गेनिजम्स एक्वेटिक होते हैं, वाटर एनवायरनमेंट के अंदर पाए जाते हैं। क्योंकि ये फास्ट मूवर्स हैं इसलिए इनके जो शेल्स होते हैं वो रिड्यूस कर दिए जाते हैं और वो एक्सटर्नल शेल नहीं होते बल्कि इंटरनल शेल्स होते हैं, ताकि मूवमेंट में किसी किस्म की कोई हर्डल क्रिएट ना कर सकें, किसी रुकावट का बायस ना बने। और ज़्यादातर केसेस में इनके जो शेल्स होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। इन्होंने अपने एनवायरनमेंट को अडॉप्ट किया, इसी वजह से ये हाईली डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स हैं और शेल ना होने की वजह से बहुत ज़्यादा एक्टिव भी होते हैं। कॉमन एग्जांपल्स की अगर बात की जाए तो हमारे पास सबसे पहले लोलीगो, जिसको स्क्विड कहा जाता है, वो आ जाता है। सेकंड नंबर पे हमारे पास सेपिया कटल फिश आ जाती है। थर्ड नंबर पे और लास्ट पे हमारे पास ऑक्टोपस आ जाता है। ये तमाम ऑर्गेनिजम्स क्लास सेफेलोपोडा को रिप्रेजेंट करते हैं। और स्क्विड जो हैं ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनको अभी तक मेरीन बायोलॉजिस्ट बहुत कम जानते हैं, क्योंकि इनके साइज़ के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशन पाई जाती है। अगर ये छोटे हैं तो बहुत छोटे हैं और अगर बड़े हैं तो इनका साइज़ कितना बड़ा हो सकता है? इनका साइज़ 50 फीट तक लॉन्ग हो सकता है। ये 50 फीट तक लंबे हो सकते हैं, जो कि एक बहुत ज़्यादा ह्यूज साइज़ है इनवर्टिब्रेट्स के लिए, और ये इस दुनिया में पाए जाने वाले सबसे बड़े इनवर्टिब्रेट्स हैं। इवन इस साइज़ के जो ऑर्गेनिजम्स हैं ये ज़्यादातर इस दुनिया में मौजूद नॉर्मल वर्टिब्रेट से भी बड़े साइज़ के हैं। Phylum Mollusca के अंदर पाए जाने वाले ज़्यादातर ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं, जबकि कुछ ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो हमें इनडायरेक्टली नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। ये हमारे लिए इनडायरेक्टली हार्मफुल होते हैं, डायरेक्टली हमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे होते हैं। हार्मफुल एनिमल्स के अंदर हमारे पास स्लग्स आ जाते हैं और शिपवर्म्स आ जाते हैं। तो इन दोनों को हम बारी-बारी देखते हैं कि ये हमें कैसे नुकसान पहुंचाते हैं। स्लज जो हैं ये ख़तरनाक होते हैं हमारे गार्डन्स और हमारी फसलों के लिए, हमारी कल्टीवेशंस के लिए। ये ना सिर्फ जो है वो लीव्स को इस्तेमाल कर रहे होते हैं खाने के लिए, बल्कि ये प्लांट्स को भी नुकसान पहुंचाते हैं। और प्लांट्स को कैसे नुकसान पहुंचाते हैं, उनकी जो रूट्स और स्टेम्स होती हैं उनको ये कट कर देते हैं, और इनकी कटिंग की वजह से जो हमारा प्लांट है उसकी जो यील्ड होती है, जो पैदावार होती है, वो कम हो जाती है। सेकंड, टेरिडो। टेरिडो क्या होता है? ये एक शिप वर्म है जो कि हमारी शिप के अंदर मौजूद वुडन पार्ट्स को डैमेज करता है। बेनिफिट्स। Phylum Mollusca के ऑर्गेनिजम्स के हमें फ़ायदे क्या हैं और ये हमारे लिए कैसे बेनिफिशियल होते हैं। Many molluscans are great source of food. ये हमारे लिए फूड का सोर्स हैं और दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इनको खाने के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। लार्ज क्वांटिटीज़ जो होती हैं क्लैम्स की, ओएस्टर्स की, मसल्स की, इनको खाने के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है फार ईस्ट में, यूरोप में और अमेरिका में। यहाँ पे डायग्राम में आप ओएस्टर्स को देख सकते हैं और ओएस्टर्स जो हैं इनका शुमार डेलिकेसी में होता है। They regarded as delicacy. Delicacy क्या होता है? डेलिकेसी जो लग्जरी फूड या फिर एक्सपेंसिव फूड होता है उसको कहा जाता है। और ओएस्टर्स का शुमार महंगे खानों के अंदर किया जाता है। शेल्स जो होते हैं फ्रेश वाटर मसल्स के, इनको बटन इंडस्ट्री के अंदर इस्तेमाल किया जाता है और इनसे बटन बनाए जाते हैं। इसके अलावा शेल्स जो होते हैं ऑयस्टर के, इनको टार के अंदर मिक्स किया जाता है और अमेरिका के अंदर इनसे रोड्स बनाई जाती हैं जो कि काफ़ी मजबूत होती हैं। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मोलस्कस को ऑर्नामेंट्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि सजावट के तौर पे इनको इस्तेमाल किया जाता है। और लास्ट में जो ऑयस्टर्स होते हैं ये हमारे लिए वैल्यूएबल पर्ल्स यानी कि मोती बनाते हैं। इसके अलावा ऑयस्टर्स जो हैं ये हमारे लिए वैल्यूएबल पर्ल्स यानी कि मोती बनाते हैं, जिनको पर्ल ऑयस्टर्स का नाम दिया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा कीमती ज्वेल है।
हमारी जो लास्ट स्लाइड होगी वो ऑक्टोपस के बारे में होगी और इसमें आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें पता चलेंगी ऑक्टोपस के बारे में। ऑक्टोपस का जो ब्रेन होता है वो इनवर्टिब्रेट्स के एतबार से, उनके लिहाज से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है और बहुत ज़्यादा लार्ज होता है। इसके अलावा ऑक्टोपस के पास एक शेल लाइक केस होता है जो कार्टिलेज का मिलके बना होता है। ये कोई बाकायदा हार्ड शेल नहीं होता, बल्कि सिर्फ एक कार्टिलेज का केस होता है। इनके पास बहुत ज़्यादा कैपेबिलिटीज़ होती हैं नई चीज़ों को सीखने की और उनको याद रखने की। लेबॉरेटरी के अंदर ऑक्टोपस बहुत तेज़ी के साथ सिंबल्स को सीखते हैं और इसके अलावा जो फूड जार है उसको कैसे स्क्रू अप करना है, उसको कैसे खोलना है जार को, ये भी वो बहुत जल्दी सीख जाते हैं। यही वजह है कि हम ऑक्टोपस को किसी भी जार के अंदर नहीं रख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम इस वीडियो में देखें तो ऑक्टोपस को एक जार के अंदर बंद किया गया है और उस जार को आसानी के साथ ऑक्टोपस खोलता है और उससे बाहर आ जाता है। तो इनकी जो लर्निंग एबिलिटीज़ होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं। यहाँ तक हमारा जो Phylum Mollusca है वो कंप्लीट हो जाता है।